काव्या धाकड़ किडनैपिंग केस 19 मार्च को बॉयफ्रेंड हर्षित संग इंदौर में थी काव्या, सीसीटीवी फुटेज आया सामने। shivpuri काव्या धाकड़ किडनैपिंग केस में एक के बाद एक खुलासे हो रहे हैं, जहां कोटा पुलिस ने खुलासे करते हुए बताया कि काव्या ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर विदेश में पढ़ाई करने के लिए अपने अपहरण की झूठी कहानी रची थी और पिता से फिरौती के नाम पर 30 लाख रुपए की मांग की। इस मामले में पुलिस ने एक और सनसनी कैसे खुलासे करते हुए बताया कि काव्या धाकड़ नीट की तैयारी करने कभी कोटा गई ही नहीं थी। वह लगातार इंदौर में अपने बॉयफ्रेंड के साथ रह रही थी। 19 मार्च 2024 का एक सीसीटीवी फुटेज भी पुलिस के हाथ लगा है। एडिशनल डीसीपी राजेंद्र दंडोतिया ने बताया कि युवती अपने प्रेमी हर्षित के साथ अधिकतर समय इंदौर में ही रहती थी। उसने ही अपने दोस्त हर्षित के दोस्त गजेंद्र उर्फ ब्रजेश और अमन के साथ मिलकर अपने अपहरण कांड की झूठी कहानी रची। प्रारंभिक तौर पर यह बात भी सामने आ रही कि युवती ने हर्षित के दोस्त गजेंद्र के रूम के किचन में ही अपने अपहरण का वीडियो फोटो शूट किया था, जिसे उसे अपने पिता को भेजा था। साथ ही अपने पिता को 30 लाख रुपए की फिरौती की भी मांग की थी।